अंचल में अभी लेखागार विभाग वो बनाया जाएगा और यहीं पर सारा काम होगा क्या है चलिए समझते हैं क्या बनेगा और यह निउस पेपर में इसम पुराने और नए काध्यात है उसका विबरन विभाग में रखा जाएगा तो इस बिभाग में मतलब आपका जो भी है पुराना हो नया हो जो भी कागजात है उसका information रखा जाएगा सारा जानकारी मतलब ऐसा नहीं है कि उस information को destroy कर दिया जाएगा हटा दिया जाएगा इसा तो कुछ नहीं, यह सारा information को हटा दिया जागा, information रखना जरूरी होता है, ठीक है, तो जो है यह जो अविलेखागार विभाग है, इसमें जितना भी जमीन सम्मंदीत पुराना हो, नया हो, जितना भी कागजात है, उसका जो विबरन है, उसको रखा जाएगा, ठीक है, स अगर कोई भी information मांगने आए, तो उसके लिए लूणना आसान हो, तो अब देखते हैं, इसको पहले एक वार समझते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे, देखें, यहां पे जो है बोला कि राज के दोसो सरसट, है ना, दोसो सरसट है, अंचल में, जो जल्द आधुनिक अभी ले खड़ित के लिए, और सेस बचे अंचलों के लिए नहीं बित्या वर्स में दी जाएगी, तो मतलब यह सब के लिए नहीं है, तो 534 टोटल अंचल कारियाल है, मतलब जो अंचल कारियाल है, वो 534 है, जिसमें 436 का भवन मन के तयार है, लेकिन अभी फिलाल यह काम होगा, अ उतना डाटा इंटरी ऑपरेटर जो है, वो भी वहां पे बहाल किया जाएगा, अब बेल्टरोन है, बेल्टरोन के थुरू वो अपना जो भी संस्थान है, उसके थुरू जो है, वो लेने का अपना बहाली कराने का अपना यह है, तो वो जो है बहाल किया जाएगा, ठीक है लेकिन ये जो देख रहे हैं कि अभी लेखागार भवन बनाने का जो है बहुत जगा आप समझ सकते हैं कि 436 अंचलों में भवन बन कर तयार है और बहुत जगा जो है बनना बाकी है तो वहां बनाया जा रहा है तो ये बनाने के बाद सारा information वहां रखा जाएगा सारा computerize होगा धूरना आसान होगा कोई भी information निकलना आसान होगा अभी सभी जिलाँ पहले जाते थे कहा जो अभी लेखागार आप हर जिलाँ में अभी जैसे जमीन का खतियान निकालना हो जमीन का मतलब और भी पुराना दस्तावेश निकालना हो तो कहां जाते हैं ठीक है तो वहीं जाते हैं अभी लेखागार विभाग में जाते हैं डिस्टिक में जाते हैं जो अभी लेखागार विभाग है वहां पर अपना खतियान के लिए अप्लाई करते हैं वहां से खतियान निकालते हैं ठीक है तो जो भी है नया निकालना और नय लेकिन अब अंचल में भी सारा काम अगर केम्पूटराइज हो जाएगा तो कोई चीज ढूनना इनफॉर्मेशन निकालना असान हो जाएगा मतलब लोग जो है वेजन करेंगे और फिर जो है उसको उसका जो भी इनफॉर्मेशन चाहेगा वह असानी से निकल जाएगा ठीक है चली आगे बढ़ते हैं और समझते हैं इसको की जखिए बिहार में 534 अंचल में जो है इतना अंचल बावन बन कर त्यार है वही बात है और जिसका जो है काम एक तरह से सुरू और जगह भी चल रहा है और इस सत्र में 206 अंचल में है जो है काम सुरू किया गया और अगले सत्र में पूरा जो है मतलब एक तरह से समझ लिए कि आप पूरा जेतना भी अंचल है 534 अंचल है सभी जगा यह लागो कर दिया जाएगा औ तो इसके लिए अभी अभी लेखाकार में जो है को बहाल करना है मतलब कहीं पर अभी computer वैसा operator है नहीं तो इसको बहाल करना सरकार को जल्द जो है इसका बहाली परक्रिया भी किया जाएगा और ताकि जो है मतलब system को क्या करना है system जो है ठीक है और हम सबको बोलते हैं कि अपना जमीन जो भी है उसको जरूर जो अगर आपका online जमीन नहीं आ रहा है कहीं से चेक करवा लिजिए अगर कुछ से करते हैं तो ठीक है अगर नहीं आ रहा समझ में तो कहीं से आप जो जहां internet related work होता है वहां से चेक करवा लिजिए कि आपके future के लिए आगे के लिए बहुत benefit है मतलब वह बहुत जरूरी है तो इतना काम आपको कर लेना चाहिए तो आपका जमीन है उसको online जरूर कर लेना चाहिए ठीक है तो यह जो है एक information था जानकारी जो हम आप तक पहुंचाए शेर किये अगर आप लोगों के मन में कोई जो भी सवाल हो तब कमेंट करके जरूर पूछिए अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरू कर दें चैनल को पहली बार देखना सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन उसको जरूर दबा लिजे मिल के अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिं